इसकार दोस्तो मीत सीरियल काने वाले एपिसोड आप लोगों के लिए घणा ही दिल्चस्प देखने को मिलेगा दोस्तो जब आप लोग देख पहेंगे कि किस तरीका से आखिरकार मीत हुड़ा इस समय सबसे ज़्यादा खुस नजरा रही है कि आखिरकार चलो कुछ तो में तुम्हें क्या लग रहता कि मैं तुम जैसे के साथ मैं होली खेल सकता हूं कतक Ihr कि getting किसी वी तरीका से को समझता भी नहीं हो तुम्हारी ऑवकाते ही क्या है क्योंकि आप लोग जानते है कि इस समय हर से ताने मारता हुआ नजर आ रहा है मनमीत पहलवान और मनमीत पहलवान का सीधा सीधा टार्गेट जो है वो मीथ हुड़ा है क्योंकि मीथ हुड़ा को वो हर तरीका से टार्गेट कर रहा है और मीथ हुड़ा ने बोल दिया है कि जितना तुमको टार्गेट करना है तुम इतना टार् समखाई है कि वो अपना बदला लेकर ही रहने वाली है इस फैमली से क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि मीथ अलहावत का जो सपना पूरा होना था वो मीथ हुड़ा ने कोसिस की हैं लेकिन लगातार मनमीथ पहलवान की फैमली सरकार और काफी लोग जो कि बहुत समय से अलग सब्सक्राइब दोस्तों इस समय सभी लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज भी नज़र आ रहे हैं क्योंकि सब लोग जानते हैं इस चीज़ गों कि आखिरकार होने को कभी भी कुछ भी हो सकता है लेकिन अब देखना होगा कि आखिरकार मीथ हुड़ा कब जाकर एक नई सं तो श्टीक की सांस ले पाती हैं साथी दोस्तों मेरा नाम है रोहित नागर जी हाँ मेरे यूटूब चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें